एक ताजा उधारण देता हूँ आजकल भारत में खराब बीमारी घुज गई है चिकन गुनिया लाखों लोग प्रभावित हैं मैं छे महीने से गाउं गाउं गूम के उसका हिलाज कर रहा हूँ और आपको सुनकर ताज़ुब होगा ज्यादा लोगों को इलाज में मैं एक ही बात बताता हूँ तुलसी का काड़ा पी लो नीम की गिलोए होती है ना उसको भी उसमें डाल लो थोड़ा सूट डाल लो थोड़ी छोटी पीपर डाल लो बस ये चार पाच चीज है और थोड़ा गुड़ डाल लो क्योंकि ये कड़वा इतना है कि पी नहीं पाओगे इतने मात्र से तीन खुराक में बीमारी ठीक हो रही है और जो एलोपैथी से कर रहा है ना वोवेरोन के तीन-तीन इंजेक्शन ठोक दो डाइकलोफेनेक दे दो और परसीटा मोल भी दे दो जो तुमारे पास है सब दे दो बीस-बीस दिन से विस्तर में पड़े तड़प रहे हैं बीस-बीस दिन से अभी आज मैं आया भीलवडा से और आने का देरी का कारण भी यही है कि वहाँ एक लाख लोग चिकन गुनिया से पीड़े थे वहाँ डॉक्टर आते हैं राजीब भाई जरा बताओ ना मैंने का अपना इंजेक्शन खुद क्यों नहीं ठोक लेते कहते हमें मालूम है इसके साइड इफेक्ट क्या है तो पेशेंट को क्यों नहीं बताते हैं इतने हराम खोरो तुम्हें मालूम है कि इसका साइड इफेक्ट क्या है वो वेरॉन लगाएंगे तो क्या होने वाला है भू में चाले हो जाएंगे गले में चाले हो जाएंगे अलसर भी हो सकता है, तुम जानते हो, फिर पेशन्ट को क्यों नहीं बताते हैं, ये हराम खोरी तुम में कहां से आ गई, अपने को इंजेक्शन ठोक होगे नहीं, उसको ठोकते जाओ, ठोकते जाओ, तुम्हें मालूम नहीं है, ठीक नहीं होगा, फिर परसितामोल देते और दुरभागे से एलोपैथी ने ये सब नाम 20 साल पहले बेन कर दी, वो कहते हैं, डाइकलोफैने खराब है, परसितामोल तो और भी खराब है, नोबल जीन तो 1984 से बेन है यूरोप में और अमेरिका में, वो ये इंजेक्शन या ठोक रहे हैं, लगातार लगाता है, दु उसी है ना, उसी से ओसीमम है, ओसीमम की तीन-तीन खुराग देके करना टक में सत्तर हजार रोगियों को चलता कर दिया, और वो बीस-बीस दिन से, बीस-बीस दिन से एलोपैथी खा रहे थे, रिजल्ट नहीं आ रहा है, ओसीमम 200 की तीन खुराग, सफिशन्ट, और आदमी बीस दिन से तड़प रहा है, बिस्तर में ना नीद आ रही है, ना चैन मिल रहा है, इतनी उल्टियां हो रही है, बुखार उतर नहीं रहा है, सब तकलीफ है, तीन डोस दो, खतम कहाने, बने उसको फिर कुछ जरूरत ही नहीं, और फिर आज इस्तिती यह है कि करनाटक सरक हमारे ये कैमकों के रिजल्ट देखने के बाद, अपने डाइरेक्टर सोर्स जॉइन डिरेक्टर सब को लाइन से लगा दिया, जाओ राजीव दिक्षित के पास, सीखो उससे, वो क्या दे रहा है, और रिजल्ट क्यों आ रहा है, हमने सत्तर अजार पेशन्ट को दवा दी छे मरे और उन्होंने एक लाख बाइस हजार को दी, उसमें से मुश्किल से छे बचे, ये करनाटक का हाल है, करनाटक में चिकन गुनिया इतना बुरी तरह से फैला है, कोई गाउं नहीं बचा जहां चिकन गुनिया ना हो, वेरी तो इस्तिती ये है कि कारिकरता कम पड़ अगर मेरे पास हजार दो हजार डॉक्टर होते हैं, तो हम करनाटक के उन लाखों लोगों को बचा लेते जो मर गए, पुछले छे महीं, महाराश्चु में भी ये है, रिजल्ट मिलते हैं उन दमाओं से, तो भरोसा क्यों नहीं करें उनके उपर, उसी मम तो तुलसी में से ही बनी है भाई, और तो क्या है, डाइल्यूशन फॉर्म में हैं बस इतने ही तो है, और तुलसी का काड़ा, समझ लो मदर टिंचर फॉर्म है उसका, तो काड़ा दे दो तो समझ लो मदर टिंचर दे दिया, और पुटेंसी में दिया, तो डाइल्यूट करके दिया, और युरुवेद का ही सिद्धानत है कि ओशदी की मात्रा जितनी कम रखो असर उतना ही अधिक है हुमियोपेती तो इसी पर काम करते है तो अपने विज्ञान में दम तो है अपनी विद्या में दम तो है बस इसका प्रचार करने की बात है प्रचार कौन करेगा आप करेंगे और इसका सबसे सरल तरीका है Walk, walk, walk and talk, talk, talk सबसे सरल तरीका अगर आप इसका اपनी विद्याओं का प्रचार करना चाहते हैं सरकार तो करेगी नए क्योंकि वो ग्लो पैती के चंगुल में फसी है हमारी सरकार के दो मंत्रियों का तो मेरा तजर्वा है पिछले छे साल में जब जब मैं उनके पास गया स्वास्त मंत्री को मिलने के लिए वो कहते राजी भाई ये सब हमको समस्ता है कर कुछ नहीं सकते क्योंकि ऐसा जकड के रख लिया है तो मैंने का इसमें आग तो लगा सकते हो आगी लगा दो हनुमान जी की तरह से रावड की लंका एक बार जल जाए कम से कम कहानी तो खतम हो जाए तो कहते हैं उतनी हिम्मत अभी तक नहीं आई है आ जाएगी तो वो भी लगा देंगे तो उनमें तो आने से रही क्योंकि वो तो फसे हैं अपने स्वार्थ में आप इसको तैयारी करो एक ना एक दिन ये विदेश से आई हुई चिकितसा पद्विती के तंत्र को ऐसे ही उखाड के फैकना है जैसे इस्ट इंडिया कंपोनी को उखाड के फैका था हमें तो